सब्सक्राइब करें हमारे यूटूब चैनल को और बेल एकन दबा कर यहाँ पर आल पर सेलेक्ट कर देता किस प्रकार के वीडियो के जनकारी मिलते रहे तो चलिए शुरू करते हैं हाई दोस्तों वेल्कम बैक दोस्तों आज की वीडियो में बात करने वाले हैं कंप्यूटर और मुबाइल के डेटा ट्रांफर के बारे में हम बताएंगे कि किस प्रकार आपने जो है बीना केबल के बीना इंटरनेट के आप जो है अपने मुबाइल से कंप्यूटर में और कंप्यूटर से मुबाइल में डेटा को जो है असानी से ट्रांफर कर सकते हो वीडियो को अ आने के बाद यहां पर आपको computer या दिस्ट किसी दिखाई दे रहा होगा वहां पर क्लिक करना है वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपको बता दूँ इसको जो access करने के data को दो तरीके होते हैं और कुछ problem भी आते हैं कई लोग इसके बारे में जानते होंगे लेकिन कुछ problem भी होते हैं जिसका solution इस वीडियो में बताने वाला हूं तो पूरा वीडियो को अंत तक देखना है वीडियो अच्छा लगे तो like जरूर करना है दोस्तों तो मैं आप लोगों को एक बात पहले बता दूँ कि आपको इस चीच को करने के लिए अपने mobile में एक application डाउनलोड करना होगा जो कि यहां पर इसक्रेन में मैं आप लोगों को दिखा देता हूं कैसे करना है आपको Google Play Store open करना है open करने के बाद यहां पर सर्च पर आपको लिख देना है FTP file transfer उसके बाद यहां पर Wi-Fi FTP file transfer server जो है आपको क्लिक करना है यह जास्ट दो MB का है इसको install कर लेना है इसके बाद इसको open करने के बाद इस प्रकार से open हो जाता है अब यहां पार आपको एक setting करना होगा जैसे कि यदि आप चाहते हो कि अपने mobile में लगे कोई memory card से आप data को access करना चाहते है या transfer करना चाहते है तो आपको यहां पर setting पर क्लिक करना होगा नहीं तो यह जो है और automatic defaultcs रूप दिखाता है तो करता है यदि आप memory location चेंज करना चाहते हो तो यहां पर groups रूट फोल्डर पर आपको क्लिक करना है और यहां पे रहने देता हूं उसके बाद आपको क्या करना होगा अपने मॉबाइल के वाइफई हास्पोल जो है उसको अन कर लेना होगा यहां पास और उसको अपने कम्प्यूटर से कलेक्ट करने होगा connect करने के बाद यहा पर आपको Start जो बटन है वहाँ पर आपको कलिक करना होगा यहा मम होगा यहा पर आपको default करना होगा उसका पर यहां पर आपको जो है server URL दिखाई दे रहा है उसको आपको copy कर लेना है किसी test वेगरे में तो चलिए आगे का प्रोसेस computer में बताते हैं उसके बाद दोस्तों आपको क्या करना होगा यहां पर computer इस PC में क्लिक करना होगा यहां पर आपको जो है right click करना होगा edit network करके दिखाई दे रहा है वहां पर आपको क्लिक करना होगा क्या करना है यहां पर यह एक तरीका है आपका एक्सेस करने का दूसरा तरीका और बता देता हूं दूसरा तरीका है यहां पर जैसे की इस प्रकार से उपन होगा देखिए इसका जो है आ गया है तो यहां पर इसको मैं डेलिट कर देता हूं दोबारा जो है डबल हो चुका है तो यहां पर उसके बाद जो है यहां पर आपको क्लिक करना होगा उसके बाद जो आपने लिखा है उसको जो है यहा दोनों ही तरीका है जो इससे आप open कर सकते हो लेकिन इसमें फायदा क्या होता है मैं आपको बता देता हूं जो पहले प्रोसेस बताया वहाँ पर यहां पर फोल्डर बनके रहे जाता है जिससे आप भीना यहां पर copy पेश्ट किये सिधा एकसेस कर सकते हो जैसे कि यहां पर आप देख सकते हो यह तो यह इसका जो है एक आसान तरीका है तो यहाँ पर मैं आपको एक चीज बताना चाहता था जैसे कि मैरे mobile पर कोई data है पिक्चर में या फिर कोई वी वीडियो आगर है कुछ भी ले सकते हैं पर अधिर आधिर फोटो लेता हूं यह एक फोटो है ठीक है आप इसको मैं देखना चाहता हूं तो यहां पर कोई भी ब्राउर्जर डिफाल्ट रूप से ओपन होता है अब देखे यहां पर यहां पर हम इसको यहां desktop पर copy कर लेते हैं या फिर अपने computer पर copy कर लेंगे simply तो यहां पर इसको double click करेंगे तब यह open हो जाता है देखिए ठीक है जैसे कि मैं कोई दूसरा वाला करता हूं यहां पास अब इसको copy करते हैं देखिए यह open हो गया ठीक है तो इस प्रकार से है मतल इस्टार्ट मेनू पर जाना होगा यहां पर आपको डिफॉल्ट प्रोग्राम में जाना होगा जैसे कि यहां पर डिफॉल्ट प्रोग्राम करके दिया है वहां पर जाना है वहां पर जाने पास यहां पर आपको सेट अप यह डिफॉल्ट प्रोग्राम दिया होगा यहां पर क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद आपको यहां पर Chrome जो है Google Chrome वहां पर क्लिक करना होगा क्लिक करने के बाद यहां पर आपको यहां पर आपको यहां पर क्लिक करना होगा क्लिक करने के बाद यहां पर यहां पर यहां पर यहां पर लिखा है तो सभी में क्लिक कर देते है जितना FTP समबंदित है तो उसके बाद यहां पर आपको Save पर क्लिक कर देना होगा इसके बाद आपको यहां पर OK पर क्लिक कर देना होगा तो मैं OK पर क्लिक कर देता हूं यह हो गया इसको चैनल में बेने रहना अपने भाई को सपोर्ट करना ताकि इस प्रकार के और जो है अमेजिंग वीडियो आपके लिए लाता रहे आपको कुछ समस्या हो कुछ प्राबलम हो तो मुझे कमेंट बाक्स में जरूर बताना हो सकें मैं आपका जो है पगाने की कोसिस करूंगा तो म अगले वीडियो में आप तक लेजाएंगे अगले वीडियो में आप तक लेजाएंगे